सेब का पौधा है, जिसमें कि मार्च महीने में फूल आया है और अप्रैल लास्ट तक इसमें फल आ जाएँगे। ये सेब की दूसरी प्रजाति है, जिसमें कि मार्च महीने में ही इसमें फल आ गया है। अंजीर का पेड़ है, जिसमें कि अभी मार्च महीने में फल आ गया है। और अंजीर की सबसे बड़ी विशेषता है कि रोपने के छः महीना के बाद से ही फल देना शुरू हो जाता है। ये सीडलेस नींबू का पेड़ है, इसमें बहुत सारे फल आए हुए हैं और इसकी विशेषता है कि इसमें सालों भर फल लगे हुए रहते हैं, किसी भी समय में इसमें फल ले सकते हैं और इसकी उत्पादन क्षमता भी काफ़ी है और मार्केट में डिमांड भी है।
नमस्कार, News18 मुजफ्फरपुर से देख रहे हैं आप। मेरे पीछे अभी सेब का एक बागान है। मैं कश्मीर या हिमाचल में नहीं बल्कि मुजफ्फरपुर में हूँ और मुजफ्फरपुर का यह गन्नीपुर बेझा पंचायत है। इसी पंचायत के रामनंदन प्रसाद हैं जो मुजफ्फरपुर में जैविक खेती करते हैं और सेब, अंजीर के साथ साथ सीडलेस लेमन और तमाम ऐसी चीज़ें उगाते हैं जिनकी संभावना पहले मुजफ्फरपुर में कम हुआ करती थी। इनका लक्ष्य है कि ये मुजफ्फरपुर में सेब, अंजीर जैसी उन सभी चीज़ों को उगाएं और किसानों को इसके लिए प्रेरित भी करें। आइए जानते हैं इनसे कि कैसे इसकी शुरुआत हुई।
मेरा नाम रामनंदन प्रसाद, ग्राम पोस्ट गन्नीपुर बेझा, प्रखंड थाना सकरा, जिला मुजफ्फरपुर।
जी, आप कितने वर्षों से जैविक खेती और तमाम चीज़ें उगा रहे हैं
जी, हम लगभग दस वर्षों से जैविक खेती कर रहे हैं।
और क्या-क्या चीज़ें हैं जो आप मुख्यतः मुजफ्फरपुर में गन्नीपुर बेझा में कर रहे हैं?
गेहूँ और सब्जी के अलावे फलों का खेती कर रहे हैं।
हम्म।
फलों में सेब, अंजीर, नाशपाती, सीडलेस नींबू, अमरूद की खेती कर रहे हैं।
कैसा फलन है मुजफ्फरपुर में सेब और अंजीर और तमाम चीज़ों का?
जी, अंजीर और अमरूद का फल तो बहुत अच्छा आया है। सेब अभी दो साल का हुआ है, उम्मीद है कि इस बार फल आएगा।
और सीडलेस लेमन?
सीडलेस नींबू का भी अच्छा उत्पादन हो रहा है और मार्केट में उसका डिमांड भी काफ़ी है।
जी, मार्केट में अच्छी बिक्री हो रही है।
जी।
तो आपके सीडलेस लेमन बाज़ारों तक जा रहे हैं,
जी जी, मंडी में जा रहे हैं।
मंडी तक जा रहे हैं। कैसे विचार आया कि इन तमाम चीज़ों की खेती करनी है, जो ट्रेडिशनल खेती है उससे अलग इन चीज़ों की खेती करनी है?
जैसा कि मेरा अनुभव रहा है कि रासायनिक खेती के कारण लोगों का स्वास्थ्य और प्रकृति के विरुद्ध काम हो रहा था। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने जैविक खेती की शुरुआत की और इसी को आगे बढ़ाते हुए अब प्राकृतिक खेती की ओर मेरा रुझान जा रहा है और प्राकृतिक खेती के अंतर्गत जीवामृत, घनजीवामृत, नीमास्त्र इत्यादि चीज़ों से हम खेती कर रहे हैं।
तो इसमें आप यूरिया और पोटास का प्रयोग नहीं करते हैं,
जी, कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र या स्प्रे का कोई भी दवाई या कीटनाशक यूज नहीं करते हैं।
तो क्या प्रयोग करते हैं?
जी, नीमास्त्र कीटनाशक के लिए और जीवामृत, घनजीवामृत और गोमूत्र का इस्तेमाल करके खेती करते हैं।
जी, तो सभी चीज़ें प्राकृतिक है, आप पूरी तरह से प्राकृतिक खेती कर रहे हैं।
जी, प्राकृतिक है। जी।
प्राकृतिक खेती करके किसान को कैसे सफलता मिल सकती है और कितना मुनाफा कमा सकता है किसान जो रासायनिक खेती है उसकी तुलना में?
जी, रासायनिक खेती की तुलना में प्राकृतिक खेती बहुत आसान है और स्वास्थ्य और प्रकृति के भी अनुकूल है। इसके लिए देसी गाय का रखना ज़रूरी है। मेरे पास लगभग दस देसी गाय है, जिसमें हरियाणा, कंकरेज और गिर नस्ल की गायें हैं। उन्हीं के गोमूत्र के इस्तेमाल करके और गोबर का इस्तेमाल करके हम सभी चीज़ों का उत्पादन
दस देसी गायों को रख करके आप कितनी ज़मीन में खेती इन तमाम चीज़ों की कर सकते हैं, कितनी भूमि में?
दस गाय से लगभग बीस से पच्चीस एकड़ खेती की जा सकती है आसानी से।
बीस से पच्चीस एकड़ की खेती दस गायों से की जाती है।
आसानी से की जा सकती है।
उसके लिए आपको मार्केट से रासायनिक खरीदने की आवश्यकता।
जी, मार्केट से किसी भी प्रकार की रासायनिक खादों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो तमाम चीज़ें हैं जो आपने कहाँ से सीखा और कैसे इसकी शुरुआत हुई, कैसे इसकी ट्रेनिंग मिली आपको कि तमाम चीज़ें बनानी है?
जी, इसके लिए आत्मा के द्वारा कई जगहों पे ट्रेनिंग में भेजा गया।
हम्म। जी।
इसके अलावा यूट्यूब पे वीडियो देख कर के इसका जानकारी लिया और इसका मैंने उपयोग किया।
अभी कितना आपको सफलता मिला है?
जी, इसमें लगभग हम सफलता बहुत पाए हैं और उत्पादन भी हो रहा है और आत्मा और क्या कहते हैं इसको के वी के के जो साइंटिस्ट हैं, डायरेक्टर हैं, वो आए हुए थे और मेरी मिट्टी की जांच कराए हैं तो उनका कहना था कि बिहार में इस तरह का मिट्टी का मतलब उपजाऊ नहीं है, जो रिपोर्ट मेरे पास है।
जी जी। जी जी।
कार्बन की मात्रा मेरे भूमि में बहुत ज़्यादा है।
कैसे आपने सोचा कि आपको खेती किसानी ही करना है? आप किसी पेशे में भी जा सकते थे, आप कहाँ तक की पढ़ाई करी है आपने?
जी, मैंने 99 में मैथमेटिक्स से पोस्ट ग्रेजुएट किया, जो डिपार्टमेंट टॉपर था मैं, लेकिन इसके बावजूद भी मुझे जॉब करने की इच्छा नहीं थी।
जी।
मेरी दिली इच्छा थी कि मैं कुछ लोगों को रोज़गार दूँ अपने माध्यम से और इसी को देखते हुए, इसी सोच को आगे बढ़ाते हुए मैंने इस काम में कदम बढ़ाया।
जो पढ़ाई आपने की है इसके बाद आप किसी अच्छे जॉब को पा सकते थे, लेकिन आपने क्यों जॉब को ठुकरा दिया और खेती किसानी की तरफ रुख किया?
कहते हैं ना कि बड़ा नौकर बनने से अच्छा है कि छोटा मालिक बनिए।
जी।
इसी सोच को ध्यान में रखते हुए मैंने अपना काम को आगे बढ़ाया और मैंने चाहा कि सौ दो सौ लोगों को रोज़गार दूँ और उसी के लिए आगे काम कर रहा हूँ।
क्या लक्ष्य है आपका, क्या उद्देश्य है आगे?
जी, मैंने दो साल पहले फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी का निर्माण किया है। उसी के माध्यम से किसानों को और मज़दूरों को या जो काम करने वाले बेरोज़गार युवक हैं, उनको काम दे करके आगे इस चीज़ को आगे बढ़ाना है।